सब्सक्राइब कीजिए Smartphonekey चैनल को और बेल आइकन को दबाइए सबसे पहले लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, Smartphonekey चैनल में मैं आपका करता हूं दोस्तों स्वागत। दोस्तों, यदि आपका bank of baroda में अकाउंट है और आप अपने अकाउंट के लिए किसी को nominee बनाना चाहते हैं, यानी कि यदि आपके कुछ हो जाए तो आपके जो अकाउंट में जो पैसे हैं वो किसे मिले, तो अभी की वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं कि आप इस फॉर्म को कैसे भर सकते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपको आए वीडियो पसंद तो लाइक ज़रूर कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना इस वीडियो को। और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है Smartphonekey चैनल को तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना Smartphonekey चैनल को, साथ ही घंटे को भी दबा देना आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो की जानकारी के लिए। तो चलिए बिना देरी करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि आप यहाँ लिखा हुआ पढ़ सकते हैं, bank of baroda, name of branch. आपने bank of baroda के जिस ब्रांच में आपने अकाउंट खुलवाया है उस ब्रांच का यहाँ आपको नेम लिखना होगा। इसके बाद आप नीचे आएंगे, आई सबसे पहले जो है आपको अपना नेम लिख, उसके बाद आप जहाँ रहते हो वो एड्रेस यहाँ आपको लिखना होगा। फिर आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं name and addresses, nominate the following person to whom in the event of my death the amount of the deposit particulars where are given below may be return by. आपने bank of baroda के जिस ब्रांच में आपने अकाउंट खुलवाया है उस ब्रांच का नेम लिख और वो उस ब्रांच का एड्रेस भी आपको साथ में लिखना होगा। जैसे कि आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं name, address of branch, office in which deposit is held. फिर इसके बाद आप नीचे आएंगे, यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं डिपॉजिट। आप किस अकाउंट के लिए, अ, nominee बना रहे हो, सेविंग अकाउंट के लिए तो आप सेविंग अकाउंट लिखेंगे, करंट अकाउंट के लिए तो करंट अकाउंट लिखेंगे, आरडी के लिए बना रहे हो तो आरडी लिखेंगे, और रिकरिंग डिपॉजिट के लिए बना रहे हैं तो रिकरिंग डिपॉजिट लिखेंगे। तो मैं जो है सेविंग अकाउंट के लिए nominee बना रहा हूँ, इसलिए मैंने सेविंग अकाउंट लिखा है। इसके बाद आप यहाँ आएंगे तो यहाँ आप लिखा पढ़ सकते हैं nominee. आप जिसको nominee बना रहे हो उसका नेम यहाँ लिखना है, यानी कि यदि आपको कुछ हो जाएगा और यहाँ आप जिसका नेम लिख रहे हैं तो जो आपके अकाउंट में जो पैसे होंगे वो आप जिसका यहाँ नेम लिख रहे हैं उसका उसको मिलेंगे। तो यहाँ आप लिखा पढ़ सकते हैं एड्रेस, nominee जहाँ रहता है वो एड्रेस यहाँ लिखेंगे। फिर nominee के साथ आपका रिलेशनशिप क्या है वो यहाँ आप लिखेंगे। nominee की एज क्या है वो यहाँ आपको लिखनी होगी। इसके बाद आप इधर आएंगे तो यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं if nominee is a minor his date of birth. आपने यहाँ जिसका नेम लिखा है उसकी उम्र 18 साल से कम है तो यहाँ उसकी डेट ऑफ बर्थ लिखनी है, और यहाँ आपने जिसका नेम लिखा है उसकी उम्र 18 साल से ऊपर की है तो ये वाला कॉलम आपको खाली छोड़ देना है। इसके बाद आप नीचे आएंगे तो यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं as nominee is a minor on this day. तो मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा, यदि nominee की उम्र 18 साल से ऊपर की है तो ये सेकंड वाला कॉलम आपको बिल्कुल छोड़ देना है और यहाँ आपको अपने सिग्नेचर कर देने होंगे। और यदि nominee की उम्र 18 साल से कम की है तो यहाँ जो है आपको किसी और को अपॉइंट करना होगा। यदि आपको कुछ हो जाए और nominee की उम्र 18 साल से कम की है तो जो आपके अकाउंट में जो पैसे होंगे वो किसे मिले, तो आप जिसको अपॉइंट कर रहे हो उसका नेम यहाँ लिखना होगा, साथ में एड्रेस और एज भी लिखनी होगी। जैसा कि आप यहाँ लिखा हुआ पढ़ सकते हैं name and address to receive the amount of this deposit on behalf nominee event of my Death during the minority of the nominee, ये आपको तभी भरना होगा यदि nominee की उम्र 18 साल से कम की है, और nominee की उम्र 18 साल से ऊपर की है तो ये कॉलम आपको बिल्कुल छोड़ देना है। इसके बाद आप नीचे आएंगे तो यहाँ आप लिखा हुआ पढ़ सकते हैं signature thumb impression of depositor, तो यहाँ जो है आपको अपने सिग्नेचर कर देने होंगे। ये सारी जैसा कि आप यहाँ लिखा हुआ पढ़ सकते हैं प्लेस, यहाँ जो है आपको प्लेस लिख देना होगा। डेट, आप जिस दिन इस फॉर्म को बैंक में जमा कराएंगे उस दिन की डेट यहाँ आपको लिख देनी है। ये सारी चीज़ें आप इस फॉर्म में भर देंगे तो आपको इस फॉर्म में और कुछ नहीं भरना है। आशा है दोस्तों अभी की वीडियो में मैंने आपको जो भी जानकारी दी है आपको पसंद आई होगी। वीडियो आई हो पसंद तो यार लाइक ज़रूर कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना इस वीडियो को। और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है Smartphonekey चैनल को तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना Smartphonekey चैनल को, साथ ही घंटे को भी दबा देना आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो की जानकारी के लिए। तो अभी की वीडियो में इतना ही, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।